हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Aftab study classes में। तो आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं class 10 के लिए सामाजिक विज्ञान, आपका पाठ नंबर दूसरा है भारत में राष्ट्रवाद। ठीक है, इसमें हमारे लघु उत्तरीय प्रश्न है। पहला प्रश्न आपसे यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको पढ़िएगा आप लोग सही से और समझने का प्रयास कीजिएगा कि भारत में प्रथम विश्व युद्ध ने किस प्रकार एक नई आर्थिक स्थिति पैदा कर दी। तीन उदाहरण दीजिए। नंबर एक लिखा हुआ, उत्तर इसका लिखा हुआ है कि भारत में प्रथम विश्व युद्ध एक नई आर्थिक स्थिति पैदा करने वाला सिद्ध हुआ, क्योंकि नंबर इसमें देखिए तीन आपके कारण लिखे हुए हैं। जो आप ये बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि भारत का प्रथम युद्ध विश्व युद्ध जो हुआ था वो कब से कब तक चला था। ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताना आप लोगों को पता है। ठीक है, लिखा हुआ है यहाँ पर पहला कि प्रथम विश्व युद्ध में मंदी का वातावरण पैदा कर दिया था, जिससे सरकार को नए कर लगाने पड़े। इन नए करों ने जन सामान्य में आक्रोश फैला दिया। प्रथम विश्व युद्ध में कारखानों में उत्पादन बंद हो जाने से वस्तुओं के मूल्यों में भारी वृद्धि हो गई थी। प्रथम विश्व युद्ध में भारी जनसंहार होने से नवयुवकों को बलपूर्वक सेना में भर्ती किया गया था, जिससे औरतों ने कारखानों में काम करना, काम कराना शुरू कर दिया था। अब देखिएगा यहाँ पर समझ गए होंगे आप लोग, मैंने इतना पढ़ दिया है। इसको मतलब क्या यहाँ पर है, ये पहला लिखा हुआ है कि प्रथम विश्व युद्ध में ने मंदी का वातावरण पैदा कर दिया, जिससे सरकार को नए कर लगाने पड़े और नए करों ने जन सामान्य में आक्रोश, जब कोई नए कर लगाएगा तो आक्रोश तो उत्पन्न हो ही जाएगा, ये तो बात क्लियर होती है यहाँ पर। फिर कह रहा है कि प्रथम विश्व युद्ध में कारखानों में उत्पादन बंद हो जाने से, कारखाने जो थे उनमें उत्पादन बंद हो गया था, तो जिससे जब कोई चीज़ की मतलब कोई चीज़ बनना जब बंद हो जाएगी तो जितनी चीज़ बची होगी तो उसकी तो वृद्धि हो जाएगी कीमत में। तो बस वही बात यहाँ पर है कि प्रथम विश्व युद्ध में कारखानों में उत्पादन बंद हो जाने से वस्तुओं के मूल्य में भारी वृद्धि हो गई थी। ठीक है, सही बात है ये भी। फिर अगला है कि प्रथम विश्व युद्ध में भारी जनसंहार होने से नवयुवकों को बलपूर्वक सेना में भर्ती करा किया गया था, जिससे औरतों ने कारखानों में काम करना शुरू कर दिया। जब मान लीजिए जब नवयुवकों को सेना में भर्ती कर लिया जाएगा तो कार्य कौन करेगा, तो कार्य तो औरत ही करेंगी, तो बात यहाँ पर होती है। ठीक है, अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको सही समझना है हमें। ठीक है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। भारत के, भारत में लोगों द्वारा रॉलेट एक्ट का विरोध किस प्रकार किया गया, उदाहरण से स्पष्ट कीजिए। अथवा कह रहा है 1919 के रॉलेट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह आंदोलन का मूल्यांकन कीजिए। अब समझिएगा बात, पढ़ देता है उसे एक बार कि भारत में जनता द्वारा रॉलेट एक्ट का घोर विरोध किया गया। अनेक शहरों में रॉलेट एक्ट के विरोध में रैलियां तथा जुलूसों का आयोजन किया गया। रेलवे वर्कशॉप्स में कर्मचारी हड़ताल पर चले गए, जिससे वहां काम बंद हो गया। शहरों में दुकानदारों ने हड़ताल कर दी। रेलवे तथा टेलीग्राफ जैसी संचार सुविधाएं भंग हो जाने से शासन के समक्ष संकट उत्पन्न हो गया। जनता द्वारा किए गए इस विरोध को दबाने के लिए अंग्रेजों ने दमन नीति का सहारा लिया। अमृतसर के अनेक नेताओं को हिरासत में ले लिया और गांधी जी ने दिल्ली में प्रवेश पर रोक, गांधी जी के दिल्ली में प्रवेश पर रोक लगा दी गई।
दस अप्रैल को पुलिस ने अमृतसर में एक शांतिपूर्ण जुलूस पर गोली चलवा दी। इस घटना से कुछ लोगों ने बैंकों, डाकखानों तथा रेलवे स्टेशनों पर हमला शुरू करने शुरू कर दिए थे। अंग्रेजी शासन ने अंग्रेज़ शासन ने मार्शल लॉ घोषित कर दिया और जनरल डायर को इस विद्रोह को दबाने की कमान सौंप दी। ठीक है, अब समझिएगा यहाँ पर एक का किस प्रकार से किया, इसी प्रकार से किया गया कि सब जो थे उन्होंने मतलब क्या कहा गया यहाँ पर कि विरोध किस प्रकार से किया गया, उसका घनघोर विरोध किया गया। अनेक शहरों में रॉलेट एक्ट के विरोध में रैलियां तथा जुलूस का आयोजन किया गया। किस प्रकार से विरोध किया गया कि रैलियां निकाली गईं और जुलूस का आयोजन किया गया। रेलवे वर्कशॉप जितने रेलवे में जितने भी कर्मचारी थे सभी हड़ताल पर चले गए, काम बंद हो गया। शहरों में दुकानदारों ने हड़ताल कर दी। रेलवे तथा टेलीग्राफ जैसी संचार सुविधाएं भंग हो जाने से शासन के समक्ष संकट उत्पन्न हो गया। सही बात है। यहाँ पर जनता द्वारा किए गए इस विरोध को दबाने के लिए अंग्रेजों ने दमन नीति का सहारा लिया। किस नीति का सहारा लिया? दमन नीति का सहारा लिया। अमृतसर के अनेक नेताओं को हिरासत में ले लिया गया। और यहाँ पे है कि 10 अप्रैल को पुलिस ने अमृतसर में एक शांतिपूर्ण जुलूस पर गोली चलवा दी। इस घटना से कुछ लोगों ने बैंक, कारखाना, डाकखानों और रेलवे स्टेशन पर हमले करने शुरू कर दिए। अब यहाँ पर एक नाम और आया है, देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है, जन अंग्रेजी शासन ने मार्शल लॉ का लॉ घोषित कर दिया और जनरल डायर को इस विद्रोह को दबाने की कमान सौंप दी। जनरल डायर वही था कि जिसने जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तो जनरल डायर ने ही गोलियां चलवाई थी, आपको पता होगा। ये बताइएगा आप लोग कमेंट बॉक्स में कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, ठीक है, किस तिथि को हुआ था, ये बताना है आपको, किस तिथि को, कौन सी डेट थी, कब हुआ था, ठीक है, ये बताइएगा आपको कमेंट बॉक्स में। इतना काम आपके लिए। आगे यहाँ पे कह रहा है कि शहरों में असहयोग आंदोलन धीमा क्यों पड़ने लगा था, स्पष्ट कीजिए। देखिए इसका कारण क्या थे कि खादी का कपड़ा मिलों में तैयार किए गए कपड़ों की तुलना में महंगा होने के कारण गरीब जनता खादी का प्रयोग करने में असमर्थ थी। देखिए जो खादी का कपड़ा था यह असहयोग आंदोलन धीमा क्यों पड़ने लगा, इसका मेन कारण था यहाँ पर देखिएगा, मेन कारण था कि खादी का जो कपड़ा था वो मिलों में जो कपड़े तैयार होते थे, ठीक है, उनसे महंगा पड़ता था, ठीक है, क्योंकि मशीनी व्यवस्था नहीं थी तो इसलिए महंगा हो जाता था, इसलिए गरीब लोग थे वो, वो कपड़ा खरीद नहीं पाते खादी वाला, वो सस्ता कपड़ा खरीदते थे। अंग्रेज ना क्या नगरों में ब्रिटिश संस्थानों के स्थान पर देसी संस्थानों या तो स्थापित ही ना हो पाई या उनकी स्थापना की प्रक्रिया बहुत धीमी थी। मतलब क्या है, बात तो सही है यहाँ पर कि नगरों में ब्रिटिश संस्थानों के स्थान पर देसी संस्थान या तो स्थापित नहीं हो पाए या तो प्रक्रिया बहुत थी। मतलब क्या है कि स्थिति साबित करना पड़ा, हम यहाँ से हटना पड़ा, हमें आंदोलन को हटाना पड़ा, क्यों धीमा करना पड़ा, क्योंकि देखिए यहाँ पर हमारे देश में जो था अंग्रेजी कंपनियाँ ज़्यादा थी और हमारे देश की कंपनी नहीं लग पाती थी, इसके लिए बहुत ज़्यादा प्रोसेस करना पड़ता था, गुजरना बहुत ही बहुत काम करना पड़ा कि हमें ये करना है वो करना है, तब हमारी कहीं कंपनी लग पाती थी। आगे है कि नगरों में विद्यार्थियों के पास सरकारी स्कूलों में जाने तथा वकीलों के पुनः न्यायालय में जाने के अतिरिक्त दूसरा विकल्प नहीं था, अतः नगरों में असहयोग आंदोलन धीमा पड़ गया। मतलब क्या है कि जो विद्यार्थी थे उन्हें तो उन्हें सरकारी स्कूल में ही जाना पड़ता था, ठीक है, और वकील को न्यायालय में ही जाना पड़ेगा, इस, इसके लिए उनके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं था, इसलिए असहयोग आंदोलन धीमा पड़ गया था। समझ होंगे आप लोग यहाँ पर, इतना मैंने आपको बता दिया है यहाँ पर। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है यहाँ पर, देखिएगा इसको।
लिखा हुआ है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मुसलमान संयुक्त संघर्ष के आह्वान पर आंदोलन में शामिल क्यों नहीं हुए, स्पष्ट कीजिए। तो लिखा हुआ देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मुसलमान संयुक्त अभियान पर आंदोलन में शामिल न हो पाने के कारण शामिल क्यों नहीं, उसके क्या कारण थे? तो देखिएगा आपके सामने कारण लिखे हुए हैं कि 1933 में रहमत अली ने पृथक पाकिस्तान बनाने की आवाज़ उठाकर मुसलमानों के मन में मन में क्षुद्र भावना जगा दी थी, ठीक है। और सेकंड लिखा हुआ है कि मोहम्मद अली जिन्ना ने रहमत अली से सहमत होकर अपना द्विराष्ट्र का सिद्धांत पेश कर मुसलमानों को संयुक्त संघर्ष के आह्वान पर आह्वान के साथ जोड़ने का जोड़ने से रोक लिया था, मतलब ठीक है। तो ये कारण थे यहाँ पर, किसका कारण थे? अब सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मुसलमान संयुक्त संघर्ष के आह्वान पर आंदोलन में शामिल क्यों नहीं हुए थे, तो ये कारण थे इसके। आप देखिएगा, मैंने जो आप लोगों से क्वेश्चन किया था वो यहीं पर आ गया है। अच्छा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अच्छी से पढ़िएगा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना का वर्णन कीजिए, इसके प्रभाव पड़े और इसके क्या प्रभाव पड़े। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था कि ब्रिटिश सरकार ने 1919 ईस्वी में रॉलेट एक्ट नामक काला कानून पारित किया, ठीक है। कब? 1919 में। गांधी जी के नेतृत्व में भारतवासियों ने इस काले कानून का प्रबल विरोध किया। 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को अमृतसर के जलियांवाला बाग में, तारीख याद कीजिएगा, मैंने अभी कमेंट बॉक्स में लिखने के लिए बताया था कि ये थी 13 अप्रैल 1919, ठीक है। 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के एक जलियांवाला बाग में इस कानून के प्रति विरोध प्रकट करने के लिए नागरिकों की शांतिपूर्ण सभा का आयोजन किया गया। इसमें लगभग बीस हजार लोग एकत्र हुए। कितने लोग? बीस हजार लोग एकत्र हुए। और इसमें आगे कह रहा है, इस घटना ने, इस घटना में हजारों लोग मारे गए थे, अतः इसे जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा गया। यह बाग उन, अब उन स्वतंत्रता बलिदानियों का पवित्र स्मारक बन गया है। इस कांड ने भारतवासियों के हृदय में ब्रिटिश शासन के प्रति घृणा और प्रतिशोध की भावना जागृत कर दी थी। इसके तो प्रभाव ये पड़े थे। प्रभाव तो यहाँ पर यह है कि इस कांड के भारतवासियों के हृदय में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ घृणा और प्रतिशोध की भावना जागृत कर दी, इसका ये तो प्रभाव पड़ा था। लेकिन इसका कारण तो मुख्य ये था कि रॉलेट एक्ट के जलियांवाला बाग हत्याकांड क्यों हुआ था, तो ये देखिएगा, जो अंग्रेज थे 1919 में रॉलेट एक्ट नाम एक काला कानून लाए थे। तो इस काले कानून के विरोध में गांधी जी के साथ बहुत से लोग थे, लगभग बीस हजार लोग थे। तो जलियांवाला बाग एक जगह थी, वहाँ पर 13 अप्रैल 1919 को एक मतलब ये लोग सभा कर रहे थे। तो सभा में जनरल डायर जो था उसने इन्हें मना भी नहीं किया था, अंधाधुंध ने गोलियां चलवा दी थी, ठीक। किसने? जनरल डायर ने, समझ गए होंगे आप लोग, जनरल डायर ने गोलियां चलवा दी थी, ठीक है। और इसका प्रभाव क्या पड़ा था? इसका प्रभाव ये पड़ा था, इस घटना से जो भारतवासी लोग थे, भारत के लोग थे, तो उनके हृदय में, मतलब उनके जो मन में था ब्रिटिश सरकार के खिलाफ घृणा उत्पन्न हो गई थी, ठीक है।
और प्रतिशोध की भावना भी जागृत हो गई थी। अब आपसे अगर पूछ दिया जाए कि देखिए, अगर आप समझिएगा थोड़ी सी बात यहाँ पर कि जलियांवाला बाग हत्याकांड अमृतसर में हुआ था, तो वो जगह आज भी अमृतसर में ऐसा है कि जो जगह थी तो दीवार पर आज भी गोलियों के निशान बने हुए हैं, ठीक है, और उनके ऊपर जाली लगा दी गई, गोलियों के ऊपर जो गोली निशान बने हुए हैं उनके ऊपर जाली लगा दी, ताकि अगर आप आज भी अगर देखना चाहते हैं तो वहाँ जाकर देख सकते हैं। आज भी ये हमारे लिए बना हुआ है कि आप देख सकते हैं कि कैसा अत्याचार चल रहा था हम पर। आगे है कि साइमन कमीशन भारत में कब और क्यों आया था, भारतीयों ने इसका विरोध क्यों किया, विरोध करते हुए किस नेता की मृत्यु हो गई थी, पता होगा। देखिए पढ़ते हैं कि भारत में सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में 1927 ईस्वी में कमीशन आया, ठीक है, उसका नाम साइमन कमीशन था। मतलब कब आया था भारत, साइमन कमीशन भारत में कब आया और क्यों आया? तो था भारत में सर, सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में 1927 में कब आया था? 1927 में आया था। इसका नाम क्या था? साइमन कमीशन था। और आया क्यों था? तो इसका कारण क्या था? इस कमीशन का मुख्य उद्देश्य 1919 में के सुधार अधिनियम की जांच करना था। क्यों आया था ये? 1919 जो अधिनियम था उसके सुधार, उसमें अधिनियम की जांच करने आया था, सुधार के अधिनियम की। आगे लिखा हुआ है भारतीयों ने इसका विरोध क्यों किया? तो इस कमीशन में एक भी भारतीय सदस्य नहीं था, अतः भारतीयों ने साइमन कमीशन का विरोध किया। विरोध करते हुए किस भारतीय नेता की मृत्यु हो गई थी? तो इसका विरोध करते हुए सन 1928 में पंजाब केसरी जिसे कहते हैं लाला लाजपत राय, इनका उपनाम है पंजाब केसरी, तो पुलिस की लाठियों से गंभीर रूप से घायल होकर ये स्वर्ग सिधार गए थे, मृत्यु हो गई थी। अब यहाँ पे आपसे क्या क्या क्वेश्चन बना है वो देखिएगा एक बार। यहाँ पर उन्होंने आपसे क्वेश्चन किया है कि साइमन कमीशन भारत में कब और क्यों आया था? तो साइमन कमीशन भारत में 1927 में आया था, ठीक है। वो क्यों आया था? साइमन कमीशन का मुख्य उद्देश्य था कि 1919 के सुधार अधिनियम की जांच करना, ठीक। भारत इसका विरोध क्यों किया? भारत ने इसका विरोध इसलिए किया क्योंकि इस कमीशन में एक भी भारतीय नहीं था। फिर विरोध करते हुए किस भारतीय नेता की मृत्यु हो गई थी? तो विरोध करते हुए लाला लाजपत राय, जिनका उपनाम केसरी के पंजाब केसरी, इनकी जो पुलिस द्वारा घायल की, पुलिस द्वारा लाठियों चार्ज की गई थी, इसलिए स्वर्ग सुधार गए थे, ठीक है। लाठियों से बहुत पिटाई की थी इनकी। आगे लिखा है दांडी मार्च क्या था, गांधी जी ने इसे क्यों शुरू किया? अच्छा क्वेश्चन है ये सभी। तो महात्मा गांधी ने नमक कर के विरोध, विरोध में वायसराय इरविन को एक चेतावनी पूर्ण पत्र लिखा था। उसमें लिखा था कि यदि 11 मार्च 1930 ईस्वी तक उनकी मांगें नहीं मानी गई तो वे सविनय अवज्ञा आंदोलन छेड़ देंगे, लेकिन वायसराय उनकी मांग मानने को तैयार नहीं हुआ। अतः गांधी जी ने 12 मार्च 1930 को अपने 78 स्वयंसेवकों के साथ साबरमती आश्रम से 240 किलोमीटर दूर दांडी तक की जो यात्रा की उसे दांडी मार्च कहा जाता है। इस प्रकार यह जत्था दांडी पहुंचा और वहां समुद्र के पानी से नमक बनाकर नमक कानून तोड़ दिया। आप समझ गए होंगे आप लोग ये इसमें याद करने वाली क्या चीज़ है।
देखिएगा, याद करने वाली ये चीज़ है, दांडी मार्च क्या था? तो महात्मा गांधी ने नमक कर के विरोध में, कब नमक कर के विरोध में वायसराय कौन थे? इरविन। इरविन को एक चेतावनीपूर्ण पत्र लिखा था। उन्होंने क्या लिखा था कि यदि 11 मार्च 1930 तक उनकी मांगें नहीं पूरी की गई तो वे सविनय अवज्ञा आंदोलन छोड़ देंगे, लेकिन छेड़ देंगे यहाँ पे लिखा हुआ है। उन, लेकिन वायसराय उनकी मांग मानने को तैयार नहीं हुआ, तो इसलिए गांधी जी ने क्या किया, 12 मार्च 1930 को अपने अठहत्तर अनुसेवकों, स्वयं सेवकों के साथ साबरमती आश्रम से 240 किलोमीटर की दूरी पर था। कौन था यहाँ पर दांडी यात्रा की थी, 240 किलोमीटर दूरी तक दांडी था, वहाँ तक की, तो उसे दांडी मार्च कहा जाता है या दांडी यात्रा, ठीक है, ये था। अब वहाँ पर इन्होंने किया क्या था, वहाँ पर इन्होंने नमक बनाकर, समुद्र के पानी से नमक बनाकर, नम, वो नमक बनाकर और नमक कानून लागू था, नमक पर भी कानून था, मतलब क्या है, नमक पर भी टैक्स पड़ता था, वो अपना कानून तोड़ दिया, हटा दिया। अब आगे है यहाँ पर अगला देखिएगा आप लोग, अगला क्वेश्चन है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन असहयोग आंदोलन से भिन्न था, इस कथन की पुष्ट उदाहरणों सहित कीजिए। ठीक है, अब देखिएगा इसका उत्तर लिखा हुआ आपके सामने यहाँ पर कि सविनय अवज्ञा आंदोलन असहयोग आंदोलन से निम्नवत भिन्न था। इसके क्या क्या कारण थे? नंबर एक, असहयोग आंदोलन की अपेक्षा सविनय अवज्ञा आंदोलन में हड़तालों और विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का जोर अधिक रहा। मतलब क्या है कि असहयोग आंदोलन जो था उसकी अपेक्षा, असहयोग आंदोलन की अपेक्षा जो था सविनय अवज्ञा आंदोलन में हड़ताल और विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार का जोर अधिक था। लोगों ने सरकार द्वारा लगाए गए करों का भारी विरोध किया तथा किसानों ने लगान देना बंद कर दिया। इस आंदोलन में महिलाओं ने पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर संघर्ष किया। और चौथा पॉइंट दिया कि सरकार ने दमन चक्र चलाकर कठोरता से इस आंदोलन को कुचल दिया। अब देखिए यहाँ पर क्या था, सहयोग आंदोलन समझ गए होंगे आप लोग। मैंने अपने चार पॉइंट बताए हैं, इनको आप लोग अच्छे तरीके से नोट कर लीजिएगा, याद भी कर लीजिएगा चाहे। देखिएगा क्वेश्चन नंबर नौ बताते हैं आपको हम यहाँ पर। कह रहा है कि सन उन्नीस सौ इक्कीस तक किसने स्वराज का झंडा तैयार कर लिया था, इसकी क्या विशेषताएं थी? स्वराज का झंडा किसने तैयार कर लिया था, इसकी क्या विशेषताएं थी, ये कह रहा है। लिखा हुआ है कि 1921 तक महात्मा गांधी ने स्वराज का झंडा तैयार कर लिया था। इस झंडे की मुख्य विशेषताएं थी किसने? महात्मा गांधी ने। नम तीन विशेषताएं लिखी हुई हैं कि गांधी जी द्वारा तैयार किया गया स्वराज का झंडा तिरंगा था, उसमें सफ़ेद, हरा और लाल और, और देखिएगा यहाँ पर लाल रंगों का समावेश था। मतलब क्या है यहाँ पर इन्होंने जो पूछा है कि इसकी विशेषताएं क्या थी, तो झंडा जो तैयार कर दिया था इसकी विशेषताएं थी कि इसमें सफ़ेद और हरा और लाल, ठीक है, रंगों का समावेश किया गया था। अगला है कि झंडों के बीच में गांधीवादी प्रतीक अर्थात चरखे को स्थान दिया गया था। तो पहले देखिए अब आप देखते हैं यहाँ पर अब चक्र बना हुआ है चौबीस तिलियों का, लेकिन पहले चरखा बना हुआ होता था, ठीक है, पुराने झंडे आप जब देखेंगे उसमें। आगे कह रहा है कि ब्रिटिश शासन ने सार्वजनिक इस जलसों और जुलूसों में स्वराज का झंडा लेकर चलना शासन के प्रति अवज्ञा का प्रतीक माना जाता था। मतलब ब्रिटिश शासन में जो था सार्वजनिक जुलूस, मतलब जब लोग जलसे करते थे या जुलूस निकालते थे उसमें स्वराज का झंडा लेकर चलते थे तो शासन के खिलाफ माना जाता था, ठीक है। तो उसकी ये विशेषताएं थीं। तो यहाँ पर हमने आपको नौ क्वेश्चन बता दिए हैं। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा तो फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिएगा, और आप लोग हमारे चैनल से नए जुड़े हुए हैं चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में आपसे।